Vande Mataram students. Students, today's our subject is EVS और आज हम EVS चैप्टर में क्या स्टार्ट करने वाले हैं? आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं REVISION। तो बच्चों, हमें पता है कि EVS के में चैप्टर कितने आले आने वाले हैं। चैप्टर आने वाले हैं 1, 2, 13, ये सारे चैप्टर आने वाले हैं और उसका हम REVISION करने वाले हैं। तो चलो बच्चों स्टार्ट करते हैं। तो आज हम सबसे पहला वाला क्वेश्चन देखेंगे, number 1, question number 1, complete the blanks. बच्चों यहाँ पर जो ब्लैंक्स है वो हमें कंप्लीट करनी है। तो चलो बच्चों पहली वाली ब्लैंक्स जो है वो रीड करते हैं। My name is blank, my name is dash, my name is dash. आपका नाम यहाँ पर आपको लिखना है। ये सारी, ये सारी जो ब्लैंक्स हमें जो कंप्लीट करनी है ना, ये हमने चैप्टर नंबर 1 my self में देख लिया था। तो बच्चों ये वही है। तो अभी आपको अपना नाम, फिर आपके मदर का जो नाम है, फादर का नाम, आपकी बर्थ डेट, ये सब कुछ आपको अपने आप आता होगा। तो आपको अपने आप लिखना है माय नेम इज़। बच्चों यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है। यहाँ पर आपको आपका नाम लिखना है। My name is Mahi. I am a blank. अभी यहाँ पर क्या लिखना है, यहाँ पर अगर आप बॉय हो तो बॉय लिखना है, अगर आप गर्ल हो तो गर्ल लिखना है। I am a girl. Mahi girl है इसलिए यहाँ पर गर्ल लिखेंगे। I am blank year old. बच्चों आप कितने साल के हो वो इस आपको इस ब्लैंक्स में आपको लिखना होगा। I am 6 year old. My father's name is blank. बच्चों यहाँ पर आपको आपके पापा का नाम लिखना है। सो यहाँ पर मैं पापा का नाम लिखूंगी सुनील भाई। सुनील भाई। My father's name is Sunil भाई। Number 5, my mother's name is blank. अभी यहाँ पर आपको अपनी मदर का नाम लिखना होगा। सो, यहाँ पर मैं लिखूंगी सोनल बेन।
Sonal Ben. My mother name is Sonal Ben. आगे देखें my birthday fall on blank. इस ब्लैंक में आपको अपनी बर्थ डेट लिखनी होगी। तो यहाँ पर मैं बर्थ डेट लिखूँगी twenty five March. My school name is blank. यहाँ पर हमें हमारी स्कूल का नाम लिखना होगा। तो चलो लिखते हैं विस wisdom wisdom W I S D O M wisdom inter international Wisdom International School. तो इस तरीके से आपको लिखना है। यहाँ पर W I S D O M wisdom I N T E R N A T I O N A N A L international S C H W L school. तो बच्चों हमारे स्कूल का स्कूल का स्पेलिंग तो सभी को आना ही चाहिए। अभी हम आगे देखें question number two, multiple choice question. यहाँ पर हमें एमसीक्यू यानी कि यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर क्वेश्चन रीड करना है और इसका जो भी करेक्ट आंसर होगा उधर हमें टिक करना है। तो सबसे पहला क्वेश्चन रीड करती हूँ। Number one, we walk with the help of our. हम चल पाते हैं कौन से बॉडी पार्ट की मदद से? Option A head, option two, option B, option B leg, option C hand. हम कौन से बॉडी पार्ट की मदद से हम चल पाते हैं बच्चों? हम चल पाते हैं लेग की मदद से। सो हम ये ऑप्शन बी लिखा हुआ है, वहाँ पर हम टिक करेंगे। Now see number two, a small family has dash. Small family होती है उसमें कितने मेंबर्स होते हैं? Option A four members, option B two members, option C none of this. तो स्मॉल फैमिली में होते हैं फोर मेंबर्स, तो हम ऑप्शन ए पे टिक करेंगे फोर मेंबर्स, क्योंकि स्मॉल फैमिली में फोर मेंबर्स होते हैं। अभी हम आगे देखें बच्चों, तो उसके लिए हमें पेज टर्न करना होगा। Now see number three, What children do to their parents? बच्चों को पेरेंट्स के साथ कैसा बिहेवियर रखना चाहिए? अच्छा ना? Option A disobey, option B obey, option C shout. Disobey यानी कि हमें हमारे मॉम डैड की के जो बोलते हैं वो बात नहीं मानना। ऑप्शन बी में ओबे यानी कि हमारे पेरेंट्स की आज्ञा का पालन करना। ऑप्शन सी में है शाउट यानी कि गुस्सा करना। तो हमें क्या करना चाहिए? हमें हमारे पेरेंट्स के पेरेंट्स जो हमें बोलते हैं उसके आज्ञा का पालन करना चाहिए। इसलिए हम ऑप्शन बी पे टिक करेंगे, obey. Number four, what should children do to help their parents? बच्चों को अपने पेरेंट्स की किस तरीके से मदद करनी चाहिए? Option A, they should serve the guest. Option B, shout at their parents. Option C, break things. तो क्या बच्चों को जब भी घर पे गेस्ट यानी कि मेहमान आते हैं तभी उसके उसकी सेवा करनी चाहिए। शाउट एट their parents यानी अपने पेरेंट्स पे गुस्सा करना चाहिए। ब्रेक थिंग्स यानी कि चीज़ें तोड़नी चाहिए। तो हमें क्या करनी चाहिए? उसकी मदद करनी चाहिए। जब भी हमारे घर में गेस्ट आते हैं तभी उसको उस उसकी सेवा करनी चाहिए। उस तरीके से हमें हेल्प करनी है अपने पेरेंट्स की। तो हम ऑप्शन ए पे टिक करेंगे। Now see number five, we study in the blanks. We study in the blanks. हम कौन से रूम में पढ़ते हैं? A kitchen, B study room, C bedroom. तो हम स्टडी रूम में पढ़ते हैं। सो हम ऑप्शन बी पे टिक करेंगे। Number six, in villages most people live in. गांव में ज़्यादातर घर कैसे होते हैं और गांव लोग जो है वो कहाँ पर रहते हैं? ऑप्शन सी, ऑप्शन ए कच्चा हाउस, ऑप्शन ए कच्चा हाउस, ऑप्शन बी पक्का house, option C house boat. तो विलेजेस में सभी लोग कहाँ पर रहते हैं? सभी कच्चा हाउस में रहते हैं। तो हम ऑप्शन ए पे टिक करेंगे। Number seven, we throw waste things into the. हमें जो ये जो वेस्टिंग होती है, जो कचरा होता है, उसको कहाँ पर फेंकना चाहिए? Option A cupboard, option B dustbin, option C classroom. तो हमें कचरा हमेशा डस्टबिन में फेंकना चाहिए। तो हम ऑप्शन बी पे टिक करेंगे।
Now see number eight, choose the food item which is good for health. तो अभी इसमें से जो जो फूड हेल्थ के लिए अच्छी होती है उस पर हमें टिक करना है। Choose the food item which is good for health. तो चॉकलेट क्या हेल्थ के लिए अच्छा होता है? पल्सेस या पिज़्ज़ा, ये तीनों में से हेल्थ के लिए क्या अच्छा होता है? पल्सेस। सो यहाँ पर हम टिक करेंगे ऑप्शन बी पे। Now see question number nine. Question number nine देखें तो number nine, which one of this habits is not good. तो अभी इसमें से ये तीन जो हैबिट है उसमें से कौन सी हैबिट है वो गुड नहीं है? Option A to clean the floor, यानी कि फ्लोर को साफ सुथरा रखना। Option B to arrange books, books को अच्छे से अरेंज करना। Option C to spit, to spit in public, यानी कि पब्लिक में यानी कि बाहर किधर भी थूकना। तो बच्चों इन तीनों में से कौन सी हैबिट अच्छी नहीं है? नॉट गुड पूछा है। तो ऑप्शन सी पे टिक करेंगे, टू स्पीट इन पब्लिक, ये गुड हैबिट नहीं है, बाकी के दो गुड हैबिट है। Now see number ten, we should brush our teeth, हमें हमारे दांत साफ करने चाहिए। Option A twice a day, दिन में दो बार। Option B once a day, पूरे दिन में एक बार। सी थ्राइस अ डे, यानी कि दिन में तीन बार। तो हमें हमने सीखा कि हमें पूरे दिन में दो बार तो अपने दांत अच्छे से साफ करने ही चाहिए, twice a day. Number eleven, we need clothes to cover our body, body clothes protect us from the. हमने ये देखा कि जो क्लोथ्स है वो हेल्प करता है हमारी बॉडी को कवर करने के लिए, और हमें क्लोथ्स प्रोटेक्ट करते हैं किससे बच्चों? हमने देखा था पहले। Option A heat, option B cold, option C all of this. हमें पता है कि ये दोनों सही आंसर है क्योंकि क्लोथ्स हमें हीट और कोल्ड दोनों से हमें प्रोटेक्ट करते हैं, यानी कि हम ऑप्शन सी टिक कर लेंगे क्योंकि उसमें लिखा हुआ है ऑल ऑफ दिस, यानी कि ये दोनों। Number twelve, we should never, we should never play with which of the following. हमें कौन सी थिंग्स से कभी भी खेलना नहीं चाहिए? Option A toy train, option B knife, option C doll. तो बच्चों हमें क्या टॉय ट्रेन से नहीं खेलना चाहिए, या चाकू से नहीं खेलना चाहिए, या डॉल से नहीं खेलना चाहिए? हमें ऑप्शन बी यानी कि नाइफ या नाइफ यानी कि चाकू से नहीं खेलना चाहिए।
Now see question number thirteen. Which object can be used for the safety purpose? इसमें से कौन से ऑब्जेक्ट हम यूज़ करते हैं as a safety? Option A match stick, option B swimming tube, option C knife. तो अब अभी सेफ्टी के लिए हम कौन सा यूज़ करते हैं? मैच स्टिक यानी माचिस की डिब्बी, स्विमिंग ट्यूब यानी आपने स्विमिंग ट्यूब देखा है, जब भी हम स्विमिंग पूल में जाते हैं तभी हम स्विमिंग ट्यूब का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शन सी नाइफ यानी कि चाकू। अभी इसमें से यूज़फुल पर्पस तो स्विमिंग ट्यूब ही है, है ना बच्चों? तो हम बी पे टिक करेंगे। Now see number fourteen, what are the birthday of the Sikh gurus Sikh gurus called? यानी कि जो सिख गुरुस का बर्थडे होता है तो वो कौन सा फेस्टिवल होता है? Option A Diwali, option B Eid, option C Guru Purab. हमने देखा कि सिख गुरुस का जो बर्थ बर्थ होता है तभी गुरु पुरब बनाया जाता है, गुरु पुरब सेलिब्रेट करते हैं। तो बच्चों आज के लिए हम इतना ही करेंगे, बाकी के क्वेश्चन हम अगले वाले वीडियो में देखेंगे।